लोक्तंत्र में सर्वोपरी सब से अच्छा दुनिया में माना जाता है लोक्तंत्र को हम क्या कहते राम राज्य हो तो अच्छा यह क्यों कहते हैं हम, क्योंकि वो एक ऐसा राजा था जो लोगों की आवाज सुनता था एक धोबी की आवाज निकली प्रशासक के खिलाफ राजा के खिलाफ तो राजा ने उसको देश द्रोही नहीं माना राजा ने यह नहीं कहा कि यह धोबी उसके वहाँ EDCDCBI भेज दूँ राजा ने कहा कि राजा शक् हम बात करते हैं राम राज्य की क्यों बात करते हैं क्योंकि वो शासक वो राजा ऐसा था कि जूटे बेर एक शबरी मा के आए तो महिला सम्मान में वो शासक विश्वास रखता था वो जूटे बेर उस मा शबरी के उन्होंने खा लिये और हम आज क्या बात करते हैं मनीपूर में एक महिला के पर अत्याचार होता है सुप्रीम कोट फटकार लगाती है तब तक हमारे शासक को उस महिला सम्मान की चिंता नहीं होती है तब जाके हमें चिंता होती है हम बात करते हैं लोक तंत्र की मैंने एक कहानी सुनी थी वो कहानी ये थी कि गाउं में एक शासक था बड़ा ही डिक्टेटर था पर वो पूरे गाउं को इकठा करता था और फिर कहता था मैं ये करना चाहता हूं और गाउं के लोग खां बोलते थे एक दिन उसी गाउं का एक आदमी का बेटा जो बहार के राज्य में पढ़ने गया था वो आया और उसने सुना कि बड़ी अच्छी बात है हमारे राजातों हमारे शासक पूरे गाउं को पूछते हैं और फिर तई करते हैं मैं भी आउंगा उसके बाप ने कहा बेटे आना है तो आ पर जो सब कहते हैं उसमें हाँ हाँ बोलना और कुछ मत बोलना गया बेटा वहाँ शासक ने कहा बकरी ले गई उट को पूरे नगर ने कहा हाँ जी हाँ जी वो लड़का खड़ा हो गया कि बकरी इतनी छोटी सी उट को कैसे ले जाएगी मैं सहमत नहीं ठीके सबाब अरखास तुई जैसे ही घर आये बाप ने थपड लगा दी क्या कर दिया तूने बोले कैसे मैं सच बोला बोले नहीं बकरी ले गई उट को हाजी हाजी कहना है क्योंकि यही शासक के नीचे रहना है और थोड़ी ही देर में और थोड़ी ही देर में वो आया पुलिस वाला कि तुमने राश्ट्र द्रोह किया है उठा के बेटे को ले गए थोड़ी देर में इंकम टेक्स की रेड हुई थोड़ी देर में EDI थोड़ी देर में CBII पूरा घर बरबाद हो गया तो ये वाला भी एक शासन है यहाँ पे लोग कहते हैं कि बकरी ले गई उट को हाजी हाजी कहना है